एक बार की बात है एक जंगल में एक चालाक लोमडी रहा करती थी, गर्मियों के दिन थे और वह भूख से परेशान होकर जंगल में भटक रही थी, बहुत देर जंगल में भटकने के बाद लोमडी को एक खरगोश मिला, लेकिन खरगोश मिलने के बाद लोमडी ने खरगोश को खाने की बजाए उसे छोड़ दिया क्योंकि वो इतना छोटा था कि उसे खाने से लोमडी का पेट कहां भरने वाला था। इसके बाद लोमडी आगे बड़ी फिर से जंगल में भटकने लगी। कुछ देर जंगल में भटकने के बाद भूखी लोमडी को एक हिरन डिय दिखा हिरन को देखते ही लोमडी के मुह में पानी आ गया। लोमडी हिरन को पकड़ने के लिए उसके पीछे दोड़ने लगी। लोमडी ने अपनी पूरी ताकत से हिरन का पीछा किया पर हिरन लोमडी की पकड में नहीं आया। अब लोमडी खाने की तलाश में बहुत ही ठक चुकी थी। जब लोमडी के हाथ हिरन भी नहीं लगा तो लोमडी सोचने लगी कि इससे अच्छा होता वह छोटे से खरगोश क कोई खा लेती जिसको उसने छोड़ा था। कुछ देर आराम करने के बाद लोमरी खरगोश को ढूंदने के लिए फिर से जंगल में भटकने लगी। जंगल में खरगोश को ढूंदते हुए लोमरी वहाँ पहुची जहां उसने खरगोश प्राबिट को देखा था। लेकिन लोमरी को वहाँ खरगोश नहीं देखा। थक हार कर लोमरी को अपनी गुफा में लोटना पड़ा। जिसके बाद कई दिनों तक लोमरी को अपनी गुफा में भूखा रहना पड़ा और बहुत दिन बीत जाने के बाद लोमरी को खाना मिला। उप्रोक्त लोमडी की कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें लालच नहीं करना चाहिए. यदि लालच किये बिना संतोशी जीवन जीते हैं तो आप सुखी रहते हैं. हिंदी में इसके लिए प्रसिद्ध मुहावरा भी है कि लालच बुरी बला है. अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो कृप्या करके इस वीडियो को लाइक शेर और अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो कृप्या करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए.